फ्रांस के फोटोग्राफर मैथ्यू स्टन ने 10,000 साल पुरानी बर्फ से लेंस बनाने में सफलता पाई है यह अपने आप में एक नायाब और अहस्थाई कैमरा लेंस है इसको बनाने के लिए आइसलेंड के डायमंड बीच से मिलने वाली बर्फ का इस्तिमाल किया गया मैथ्यू स्टन ने लेंस बनाने के लिए 3 बार प्रयास किया और 4 थी बार में उन्हें सफलता हासिल हुई बेहद ही कम खर्च के साथ इसको बनाने के लिए एक लेंज के आकार वाले खांचे का इस्तिमाल किया जिसे तीन डी फ्रिंटेड लेंज केस बताया है इसके बाद बर्फ गोलाकार में तबदील हो गई और उसके पारदर्शिता भी बरकरार रही दसजार साल पुरानी इस बर्फ को दबा कर एक छोटी सी गेंद में तबदील कर लिया जाता है उसके बाद इस गेंद को एक खास तरह के मॉड्यूल में लगा दिया जाता है इसके बाद 10,000 साल पुरानी बर्फ एक लेंज का रूप ले लेती है इसके बाद उसे DSLR क्यामरे पर लेंस की तरफ फिट कर दिया जाता है मैथ्यू स्टरन इस क्यामरे का इस्तिमाल करके कई फोटो क्लिक भी कर चुके हैं उन्होंने अपनी पत्नी की तस्वीरे लेकर यह दिखाया है कि यह लेंस कैसी फोटो देगा